राजकुमार अपना Rahul Fitness मेरे पास जब मेरे पास जब हाँ आया था तो बेचारा ऑटो चलाता था, किराए के मकान में रहता था।
हाँ, प्रो कार्ड वाले भाई। हाँ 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 हाँ, देखो।
कि I B B F आपको झूठ बोल रहा है, इनको सरकार से कोई मान्यता प्राप्त नहीं है, इनकी रिकग्निशन खत्म हो चुकी है thirty first December twenty twenty one से, which means दो साल डेढ़ साल होने को आया, इनके पास सरकार से कोई मान्यता नहीं है।
बच्चे की तरह इसको के एफ सी में खाना खिला के वापस भेजा है। मैं चाहता हूँ आर्यन।
हेलो मेरी फैमिली, कैसे हो आप लोग? दुआ करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो वीडियो में बात करते हैं Tarun gill की। तो गाइस, Tarun gill ने I B B F federation को एक्सपोज किया है और Tarun gill ने प्रूफ के साथ I B B F federation को फेक बताया है। तो क्या Tarun gill सही बोल रहे हैं या गलत? तो चलिए Tarun gill का वीडियो देख लेते हैं, लेकिन आप कमेंट करके जरूर बताना।
यार हमारे भोले भाले बॉडी बिल्डर्स एथलीट्स के साथ क्या हो रहा है यार? अभी तो I F B B थी, अब ये I B B F, I B B F Indian body builder federation, जिसको चेतन पठारे और प्रेमचंद डेगरा जी हेड करते हैं और जो कहते हैं कि हमारे को गवर्नमेंट से मान्यता प्राप्त है, इस फेडरेशन के थ्रू आप खेलोगे आपको जॉब्स मिलेंगी। लेकिन अगर मैं आपको ये बोलूँ कि I B B F आपको झूठ बोल रहा है, इनको सरकार से कोई मान्यता प्राप्त नहीं है, इनकी रिकग्निशन खत्म हो चुकी है thirty first December twenty twenty one से, which means दो साल डेढ़ साल होने को आया, इनके पास सरकार से कोई मान्यता नहीं है। और लेकिन अभी भी ये लड़कों को, बॉडी बिल्डर्स को, बेचारों को ये बोल रहे हैं कि आप इंडिया के लिए खेल रहे हो, ट्रायल्स ऑर्गेनाइज करा रहे हैं, उनका लोगो यूज़ कर रहे हैं साई का, which is wrong. मैं झूठ कह रहा हूँ तो ये मैं लेटर डाल दूंगा यहाँ पे एन एस एफ का, नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन का, जिसमें स्पोर्ट्स यूथ मिनिस्ट्री को लेटर जा रहा है, एफिडेविट जा रहा है, जिसमें अड़तालीस फेडरेशंस को कहा जा रहा है, उनको अप्रूव किया जा रहा है कि ये फेडरेशन एग्जिस्ट करती है, इनको सरकार से मान्यता प्राप्त है, और इन अड़तालीस फेडरेशन में I B B F का नाम नहीं है, ना ही मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे इनका लोगो या नाम है। तो what does that tell you कि भाई साहब आप कंपटीशन खेल रहे हो, एक बार फेडरेशन से पूछ तो लो, आप बोल रहे हो सरकार से मान्यता प्राप्त है, पूछ तो लो इनसे यार। This is what I am talking about यार। बॉडी बिल्डर्स के साथ इतना बुरा हो रहा है। प्लस अगर मैं गलत हूँ, अगर मैं गलत हूँ तो I would request Mister Chetan Pathare and Premchand Degra ji, जो इस फेडरेशन के कर्ता धर्ता हैं, आएँ, वो लेटर दिखा दें कि ये देखिए कि ये हमें मान्यता प्राप्त है सरकार से। I take down this video and I apologize.
तो नेक्स्ट अपडेट Mukesh Guruji और Rajveer sisodia की तरफ से आ रही है। तो गाइज, Mukesh Guruji और Rajveer sisodia ने Rahul Fitness के बारे में कुछ कहा है, तो चलिए वीडियो देख लेते हैं।
राजकुमार अपना Rahul Fitness मेरे पास जब मेरे पास जब हाँ आया था तो बेचारा ऑटो चलाता था, किराए के मकान में रहता था।
हाँ, प्रो कार्ड वाले भाई। हाँ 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 हाँ, देखो।
अगर वो ये सोचता मैं यार लाख रुपए कमाऊंगा तभी गेम होगा, तो वो कभी बॉडी बिल्डर नहीं बनता।
हाँ, नहीं बनता, सही बात है।
जब वो लाख रुपए कमाने लगेगा तो गेम की माइंड सेट हट जाएगा उसका, उसका पैशन था।
हाँ, सही बात है। फिर वो कहेगा मैं पैसा ही कमाऊँ।
अब मैं पैसा ही कमाऊँ, क्यों अब नॉलेज होगी ना पैसा कैसे कमाना।
हाँ, सही बात है। हाँ,
लेकिन क्या अब वो पैसा नहीं कमा रहा?
सही बात है।
गेम का पैशन अभी भी है, अभी भी वो अच्छा गेम कर रहा है, लेकिन पैसा भी धीरे धीरे आना शुरू होगा।
हाँ हाँ, पिछली बार देखो प्रो कार्ड ले आए थे। हाँ, सही बात है।
मैं यही बात बोलता हूँ, भीड़ से अलग निकलना पड़ेगा, टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा।
गुरुजी को देख लो, एक टाइम पे भाई गुरुजी हमें बताते हैं अपनी स्टोरी, कभी कहोगे तो गुरुजी का पूरा पॉडकास्ट शुरू शूट करेंगे।
<laughs>
अलग से बनाएंगे। इतनी मोटिवेशनल स्टोरी बताते गुरुजी। गुरुजी कहते भाई हमारे पास ना बस के हमें पैसे मिलते थे तो हम जिम पैदल चले जाते थे कि उन पैसों से पाँच रुपए से हम दो अंडे खा लें, तो ऐसे शुरू होता।
बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे ही शुरू होता है गेम।
और आज की डेट में देख लो गुरुजी इतना नोट छाप रहे हैं जिसकी कोई हिसाब।
हाँ। <laughs> नोट में नहीं हिसाब है भाई।
ए गुरुजी।
तो नेक्स्ट और लास्ट अपडेट सिंघा यानी सौरभ सिंह राजपूत की तरफ से आ रही है। तो गाइज सिंघा राजपूत ने फाइनली rajat dalal को रिप्लाई कर दिया है और Aryan kandari के बारे में भी कुछ कहा है। तो चलिए वीडियो देख लेते हैं। लेकिन आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।
अराउंड पाँच दिन पहले किसी बंदे ने लाइव में आके, मैं मन्नू के घर में हूँ, मेरा एक दोस्त है मन्नू, मैं उसके घर पे गया हूँ उसकी कंपटीशन की प्रेप कराने। उस घर के अराउंड आके तो सबसे पहले एक गलती मैं मानता हूँ हमने करी, हमने एड्रेस भेज दी, बट मुझसे पूछ के नहीं भेजा गया था। मन्नू ने एक एड्रेस भेज दी जो उसके घर के दो तीन किलोमीटर दूर था कि वहाँ जाके बात कर लेंगे। बट बाद में मैंने मन्नू को बोला यार रात के इतने लेट हो चुका है, मैं बात नहीं करूँगा इस टाइम पे, ठीक है भाई, रात के एक दो बजे मैं जाके बात नहीं करूँगा, सीधी बात है। तो मन्नू ने वो एड्रेस डिलीट कर दिया कि भाई ठीक है चल तेरी मर्जी है, तेरे को बात नहीं करनी कोई बात नहीं। बट वो बंदा वहाँ पे आ गया और उसके आने के बाद मैंने बोल दिया, उसने कॉल करा, मैंने बोला भाई मेरे को नहीं बात करनी आपसे, इज्जत से बोल दिया मेरे को बात नहीं करनी आपसे। वो बंदा लाइव जाके कहने लगा कि मैं मारूंगा, इन सबको मारूंगा, घर घुस के मारूंगा, गन लेके आया हूँ वगैरह वगैरह।
मैं क्या कर सकता हूं क्या नहीं ना, तुम्हारे बाप दादा को नहीं पता। होश में रहा करो, ठोक के बोल रहा हूं, पुलिस वालों के साइड में लगा के बोलूं? लो पुलिस वालों के वहीं खड़ा हूं, आ जाओ, तुम्हारी सेफ्टी मिल जाएगी तुम्हें, हम भी देख लेंगे कितनी सेफ्टी करवाएंगे। ये लो, देख तो रही होंगे, ये खड़े पूरे पुलिस वाले सारे, आ जाओ तुम। और बताओ।
अब बहुत सारे बंदे ना, मेरे को एक चीज प्रॉब्लम है आप लोगों से, आप हर किसी के पेज पे कमेंट कर रहे हो अल्फा सिग्मा। एक बात बताओ, अल्फा और सिग्मा क्या होता है? आपके घर के बाहर कोई रात के तीन बजे ये कह रहा है कि मैं बंदूक लेके आया हूं और तुम्हें पीतल भर दूंगा, तो आप घर से बाहर जाओगे? यहाँ पे वन टू वन लड़ाई नहीं होती, ये twenty two thousand twenty three है, यहाँ one to one U F C ring बन के लड़ाई नहीं होती भाई। बड़े बड़े सुपरस्टार को भी गोली मार के चले जाते हैं लोग, सिक्योरिटी होने के बाद भी। तो यहाँ पे आपको मर्द नहीं बनना कि भाई हाँ आजा, थोड़ा दिमाग से और थोड़ी फैमिली के सोच के करना है। फिर आप उनकी रील शेयर करते हो, उनके माँ बाप को रोते हुए देख के उनकी रीलें शेयर करते हो, तो फैमिली ही सफर करती है ना बाद में। तो सिग्मा और अल्फा इसमें कुछ नहीं है। अगर आप अपना फैमिली का सोच के ना दो कदम पीछे हट रहे हो, जो लड़ाई को अवॉइड करता है ना लास्ट तक, वही सबसे बड़ा होता है। आर्यन Aryan kandari, आपको लगता है सच कि मैं उसको ऐसा दुश्मन दुश्मन मानता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी कॉन्फ्लिक्ट है कॉन्फ्लिक्ट है। अब मैं आपको आर्यन की एक बात बताता हूँ। इसने हमें हर किसी हर हर बंदा जो भी हमारे साथ उस कंपटीशन में था ये कंफर्म कर सकता है कि इसने हमें कहा है कि इसने Aryan kandari को गाड़ी गाड़ी में बैठा के तीस से पैंतीस थप्पड़ मारे हैं,
मारा और फिर के एफ सी में खाना खिलाया।
मारा है, फिर ले जाके बच्चे की तरह इसको के एफ सी में खाना खिला के वापस भेजा है।
बस। हम्म।
मैं चाहता हूं आर्यन, अगर तू देख रहा है वीडियो, कंफर्म कर दे क्या तुझे तीस पैंतीस थप्पड़ मारे थे इसने, क्योंकि मुझे पक्का ट्रस्ट है कि नहीं मारा होगा, प्यार से बैठ के बात करी होगी, बट हमारे सामने शो ऑफ करने के लिए कह दिया कि तुझे तीस पैंतीस थप्पड़ मारे होंगे। तो ये रियलिटी, ये दोगलापन है भाई, हिपोक्रेसी है।